आज की जो सो कॉल्ड मॉडर्न जनरेशन जिसे कहा जाता है GEN Z, अर्थात हम डेवलपमेंट लाएंगे, हम एआई लाएंगे, हम तरक्की लाएंगे, सबसे बड़ा विकसित 5G, 4G, 7G, पता नहीं क्या क्या लाएंगे। इस प्रकार से जो है ये जो सो कॉल्ड मॉडर्न जनरेशन है ये तरक्की लाएगी। सच में ऐसी होगा क्या? लग रहा है आपको कुछ भी देख के? क्या होने वाला है, क्या हो है? टिकटॉकर्स की तरह रील्स को फॉलो किया जा रहा है, शॉर्ट्स में जो छपरीगिरी की जा रही है, और यहाँ तक कि आपको जो है भेड़ चाल में चल के अंधाधुंध किसी भी चीज़ को फॉलो किया जा रहा है। क्या कुछ समझ में नहीं आया? उदाहरण दूं, जैसे कि आप खाली उदाहरण देता हूं कि आप बताइए, Father's Day मनाते हो, पापा की फ़ोटो लगाते हो, साल भर में एक बार उनकी पूजा करते हो, क्यों मनाते हो Father's Day? क्या कहानी इसके पीछे? Mother's Day मनाते हो, माता जी की पूजा करते हो, फोटो लगाते हो, स्टेटस लगाते हो, क्यों लगाते हो? क्या कारण है Mother's Day मनाने के पीछे? अप्रैल Fools Day आता है, क्यों आता है? इसके पीछे कारण क्या है पता भी है आपको? आप मिडिल फिंगर दिखा रहे हो, बच्चे छोटे छोटे आजकल मिडिल फिंगर दिखाते घूम रहे हैं, इसका पीछे कारण भी पता है? वही बात है, एक सबसे बड़ा उदाहरण देता हूँ आपको कि किसी की मृत्यु हो जाती है तो आजकल जो सभी लोग स्टेटस लगा रहे हैं RIP. एक दोस्त से पूछता हूँ इसका मतलब कहता है RIP लिखते थे बस बात खत्म। RIP इसका मतलब ही पता नहीं है। इसका मतलब होता है रेस्ट इन पीस। अर्थात ये क्यों बोला जाता है, इसके पीछे कारण भी पता है। आप ओम शांति क्यों नहीं लिखते, आप RIP क्यों लिख रहे हो? अर्थात लोगों को आज ये तक पता नहीं है कि आज वो कुछ भी चीज़ कर रहे हैं उसके पीछे कारण क्या है, हम ये क्यों कर रहे हैं, बस कर रहे हैं, अच्छा लगता है, कूल है भाई, कूल सो कॉल्ड मॉडर्न है हम। तो पता नहीं है लोगों को क्यों क्या किया जा रहा है, कैसे किया जा रहा है, Sanatan सभ्यता क्या है। आप जो है सो कॉल्ड अपने आप को मॉडर्न बोलते हो, आप इतनी घटिया सोच में जा रहे हो, आपको पता भी नहीं है कि आप अपने ही धर्म का अपमान भी कर रहे हो। अर्थात आइए मैं आपको पूरा डिटेल में लेके जाता हूँ, बताता हूँ। तो इन सब चीज़ में सबसे पहले आते हैं, चलो Father's Day और Mother's Day पे, ठीक है। तो Father's Day और Mother's Day आप मनाते हैं, तो Mother's Day क्यों मनाते हैं? तो इस पर Rajiv Dixit जी कहते हैं कि Mother's Day जो कि जो है विदेशी क-, परंपरा का जो प्रतीक है, जिस पर हम जो है भारतीय जो है उस पर जो हम मर मिटे हैं, उस पर जो हम मोहित होकर मनाते हैं, उसको फॉलो करते हैं भेड़ चाल की तरह। तो फॉरेन में अर्थात विदेशी जो देश हैं उसमें जो है देशों में वहाँ जो है माताओं को जो है माताओं की जगह बच्चों को जो है दाई माँ पाड़ती थी, अर्थात उसकी आया पाड़ती थी, जिसको जो है वो लोग आंट कहते हैं, जो भी कहते हैं उन लोग, तो उनके द्वारा जो है उनका पालन पोषण किया जाता था। अर्थात उनकी माता उनका पालन पोषण तक नहीं करती थी, लेकिन साल में वो लोग एक दिन फिक्स करते थे, एक हफ्ते फिक्स करते थे, जिसमें जो है वो माता अपने पु-, माता अपने पुत्र या फिर पुत्री के साथ अच्छे से माँ की तरह रहती थी। तो इस प्रकार से जो है Mother's Day के रूप में उसे मनाया जाता था। वहीं Father's Day की बात करें तो विदेशी कल्चर में वहाँ की परंपरा में बच्चे अपने पिताजी के साथ बैठ के खाना नहीं खा सकते थे, वो उनके बच्चे जो है अपनी माता के साथ अपने दोस्तों के साथ खाना खाते थे और उनके पिताजी अपने दोस्तों के साथ खाना खाया करते थे। लेकिन उन्होंने जो है साल में ऐसी परंपरा निकाली, ऐसी प्रथा निकाली कि बच्चे एक दिन साल में जो है अपने पिताजी के साथ बैठ के खाना खा सकते हैं। इसको लोग जो है Father's Day के रूप में मनाते थे। अर्थात आप समझ सकते हैं कि कितनी घटिया सोच को आप जो है इतने अच्छे तरीके से सेलिब्रेट करते हो। और वहीं सो कॉल्ड जो एनिवर्सरी आप मनाते हो ना, 1 year of relationship, 1 year of marriage, ये जो फलाना ठिकाना जो भी चलता है, तो इसके पीछे कारण क्या है? इसके पीछे का कथा कुछ इस प्रकार से आता है कि वहाँ जो है फॉरेन में अर्थात विदेशी परंपरा में कल्चर में जो है शादी टिकती नहीं थी, एक महीने चल जाती थी, 2 महीने, 10 साल, 20 साल, बहुत बड़ी बात थी। तो इसलिए वो लोग जो है इसलिए ये मनाते थे कि जैसे कि कोई शादी करता था तो उनका शादी एक साल जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से चल जाता था। तो वो लोग इससे खुशी मनाते थे कि हम लोग की शादी कम से कम एक साल तो टिक गई, तो उन लोग के लिए बहुत बड़ी बात होती थी कि एक साल में उनकी शादी टिक गई है, फिर दस साल चली गई, पच्चीस साल चली गई, जो भी, इस प्रकार से लोग मनाते थे इसका एनिवर्सरी। और Sanatan धर्म में भारतीय परंपरा में क्या होता है, एक बार आपके विवाह किसी से हो गया तो सात जन्मों का जन्म जन्मांतर तक आप उनको अपना जो है साथी मानते थे, आप उनको जो है सहजीवी, आप जो है उनका जो है अर्धांगिनी अर्धांगी जो भी मान के जो है चलते थे। तो इस प्रकार से हमारे कल्चर में ऐसी कोई घटिया परंपरा है नहीं। इसीलिए आप देखेंगे कि डिवोर्स, तलाक, आप शब्द विदेशी भाषाओं में ये सब देखने को मिले, लेकिन Sanatan धर्म में शुद्ध, इसीलिए आपको संस्कृत में या Hindi में जो है आपको तलाक या डिवोर्स का समानार्थी शब्द देखने को नहीं मिलेगा, जबकि Hindi और संस्कृत का शब्दकोश विश्व का सबसे बड़ा शब्दकोश है। तो ये तो था हमारा Father's Day और Mother's Day के जो घटिया कॉन्सेप्ट है उसका खंडन किया हमने। और वही बात है कि एनिवर्सरी क्यों मनाया जाता है, इसका भी खंडन हो चुका है। अब आते हैं so called April Fools Day. Fools Day मनाया है कि किसी को ठग के, किसी को ठग के जो है उसको मूर्ख बनाते हैं, इसको अप्रैल Fools Day कहते हैं, एक अप्रैल को। तो ये अप्रैल में ही क्यों मनाया जाता है? ये अंग्रेजों ने घटिया परंपरा Sanatan धर्म में क्यों जोड़ा, Bharat में क्यों लाया, इसके पीछे कारण आप जानते हैं? आप बताइए, Hindu नववर्ष कब मनाते हैं? Hindu नववर्ष जो है चैत्र शुक्ल पक्ष के प्रतिपदा तिथि को उत्तर भारत में और चैत्र कृष्ण पक्ष के प्रतिपदा तिथि को जो है दक्षिण भारत में। इस प्रकार से Hindu नववर्ष दो प्रकार से मनाया जाता है, अर्थात चैत्र को जो है इसका नववर्ष मनाया जाता है, उस समय चैत्र नवरात्रि भी आसपास पड़ती है। तो आप ये सोचिए कि हमारा जब नववर्ष आता है उसको ये लोग अप्रैल Fools Day का नाम देते हैं, अर्थात सनातनियों ने जब इनके ग्रेगोरियन कैलेंडर के विरुद्ध जो है अपना Hindu नववर्ष अपने अपने जो है पंचांग के हिसाब से, अपने जो है कैलेंडर के हिसाब से मनाया, तो इन्होंने उसको अप्रैल फूल्स का नाम दिया। अर्थात हम जो है अप्रैल के समय अर्थात चैत्र में जब हम जो है अपना नववर्ष मनाते हैं तो इसको उन्होंने मूर्ख डे बना दिया, अर्थात हम अपना नववर्ष मनाते हैं इसको उन्होंने Fools Day का नाम दे दिया। तो आप समझ रहे हैं कि अपना ही विरोध आप किस प्रकार से कर रहे हैं, अपने ही विरुद्ध आप किस प्रकार से जा रहे हैं, ये आपको पता तक के नहीं कि आप Sanatan के विरोधी खुद हैं और आपको लगता है कि हम श्री राम श्री कृष्ण का भजन कर रहे हैं, जबकि आपको ये पता ही नहीं कि इतिहास की गहराइयाँ जड़ें कितनी गहरी तक गई हुई हैं। अब आता है सबसे बड़ा मिसकॉन्सेप्ट है RIP, अर्थात कोई भी किसी का भी देहांत हो जाता है, किसी को मृत्यु हो जाती है, किसी को दुर्घटना हो जाता है, आप लिखते हैं RIP सो कॉल्ड। मेरे एक दोस्त से पूछते हैं इसका मतलब क्या, वो बोलता है RIP, बस ऐसे लिख देते हैं कूल लगने के लिए, पता नहीं इसका मतलब क्या होता है। तब वही बात है कि आप जो भेड़ चाल कर किसी भी चीज़ को फॉलो किए जा रहे हैं, आपको उसका मतलब तक पता नहीं है। तो आइए मैं बताता हूँ आपको कि RIP का इसका मतलब क्या होता है। RIP का फुल फॉर्म होता है रेस्ट इन पीस, अर्थात ये किस लिए उपयोग किया जाता है, Sanatan धर्म से बिल्कुल हटकर अब्राहमिक रिलीजन में, जिसमें जो द मैसेंजर का कॉन्सेप्ट है, अर्थात इस्लामिक और ईसाई वाले क्रिश्चियनिटी रिलीजन, इनमें जो है ये, ये कॉन्सेप्ट माना जाता है कि रेस्ट इन पीस, अर्थात द जजमेंट डे, अर्थात जब महाप्रलय आएगा, जब भगवान आपका जो है जजमेंट देंगे कि आप जो स्वर्ग जाएंगे या नर्क जाएंगे, ये जो कॉन्सेप्ट होता है इसमें जो है ये जो है अब्राहमिक रिलीजन का जो ये जो RIP है रेस्ट इन पीस, ये आधारित होता है। अर्थात Sanatan से बिल्कुल विपरीत है, क्योंकि Sanatan धर्म में हम ये मानते हैं कि मृत्यु के पश्चात जो है आपके पुनर्जन्म होते हैं, या यदि आप मोक्ष प्राप्त कर लेते तो आप, आपको मुक्ति मिल जाती है। तो इस प्रकार से जो है हमारे में जो है रेस्ट इन पीस का ये कॉन्सेप्ट कहीं ठीक बैठता ही नहीं है। ये तो जो है अब्राहमिक रिलीजन्स का कॉन्सेप्ट है जिसको हम लोग अपने ऊपर थोपते हैं कि कोई Hindu अगर मृत्यु को प्राप्त होता है तो भी आप RIP लिख देते हैं। ये बिल्कुल घटिया सोच है। आपको लिखना चाहिए प्रभु, प्रभु आपको चरणों में स्थान दे, या फिर जो है आपको ओम शांति लिखना चाहिए, लेकिन आप लिखते क्या है सो कॉल्ड RIP.
भले उसका मतलब पता नहीं हो, भले आपको कोई मतलब नहीं हो कि क्या है कैसा है, लेकिन आपको सो कॉल्ड मॉडर्न दिखने के लिए, सो कॉल्ड आपको जो है अपने आप को अच्छा दिखाने के लिए, मॉडर्न दिखाने के लिए आपको ये लिखना पड़ता है। यही बात है कि सनातनियों में जो है आज विरुद्ध ये विरोधाभास इसलिए देखने को मिलता है, आज जो है एक दूसरे से जो है हिंदुओं में अपने आप में जातिवाद नफरत इसलिए देखने को मिलता है क्योंकि आपको अपनी जड़ें पता ही नहीं, आप आते कहाँ से, आपको अपने पूर्वजों के बारे में पता ही नहीं, आपके एंसेस्टर्स कैसे थे, कितने बड़े वो लोग योद्धा थे, आपको पता ही नहीं कि आपके इतिहास क्या है। तो इसलिए आपको जो है झूठा जो इतिहास अंग्रेजों द्वारा पढ़ा के जो है आपको ये दिखाया गया कि आप तो जो है सपेरों के देश में रहते हैं, आप तो झुग्गी झोपड़ी वाले देश में रहते हैं, ये नहीं पता आपको कि सोने की चिड़िया भारत आखिर क्या थी। तो आपको इसके बारे में क्या कहना है कमेंट्स को बताइएगा। क्या आपको इसके बारे में किसी के बारे में पता था, या फिर आप मेरे साथ विरोधाभास रखते हैं, या फिर आप मेरे साथ सहमत है, कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। जय श्री राम, हर हर महादेव।